तो इस चीले की कर दिया इन्होंने तोड़फोड़।
दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे एक और न्यू ब्लॉग में। और इससे पहले वाला ब्लॉग तो आपने देख लिया होगा, अगर नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देख लें। और जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो वीडियो देखते हैं प्लीज़ वो वीडियो को लाइक करें अगर वीडियो अच्छी लगती है तो। आज है Somoti Amavasya. बहुत सारे लोगों को पता होगा और कुछ को नहीं भी पता होगा। जिनको नहीं पता है वो मेरी वीडियो को देख के पता चल जाएगा। Somoti Amavasya साल में एक ही बार पड़ती है, बहुत ज़्यादा रेयर केस होता है तो साल में 2 बार आती है। तो सबसे पहले मैंने अपनी मम्मी को देखा था इस व्रत को और पूजा को करते हुए। उसके बाद मैंने अपनी नानी को देखा, फिर मामी को देखा, फिर उनको देख के मैं भी करने लगी हूँ। तो आज मैं शेयर करूँगी जैसे मैं पूजा कर रही हूँ। तो जैसा कि आप सब लोगों ने देखा कि मैंने यहाँ जिस जगह पर परिक्रमा लगानी है उस जगह पर मुझे तुलसी का पौधा रखना था, तो वहाँ पर मैंने साथिया बना के उस पर गमला रखा है धुलने के बाद, फिर तो तुलसी में जल चढ़ाया। उसके बाद मैंने यहाँ पूजा की थाली तैयार की और दूसरी थाली है श्रृंगार की, जिससे तुलसी मैया को श्रृंगार किया जाएगा। तो मोस्टली मैंने वही सामान रखा है जो डेली यूज़ में यूज़ किया जाता है।
सिंदूर लगाते हैं, महावर और।
और जो वीडियो देख रहे हैं उनमें से कौन कौन ये व्रत रखते हैं प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और मुझे सजेस्ट भी कर सकते हैं अगर मेरी पूजा में कोई कमी या डिफरेंस नज़र आ रहा हो तो प्लीज़ मुझे सजेस्ट ज़रूर करना, क्योंकि सब जगह अपने अपने तरीके से अलग अलग तरीके से करते हैं और मैं वही कर रही हूँ जो मैंने आज तक देखा अपनी मामी और नानी मम्मी को। और ये पूजा मुझे जल्दी भी करनी है क्योंकि मेरी दोनों कन्याएं सो रही हैं, अभी शांति से पूजा हो जाएगी तो हो जाएगी, नहीं तो फिर वो इतनी अफरा तफरी मचाती हैं तो पूछो ही मत। यहाँ रखा एक भी सामान सही से नहीं रुक सकता है, बस सारे में फैलाएंगी, कहीं बाती मिलेगी तो कहीं मेरा दीपक, इसलिए ट्राई कर रही हूँ कि जल्दी जल्दी पूजा कर लूँ। तो सबसे पहले मैंने लिया कलावा, कलावा बांधा अपनी तुलसी मैया को। फिर उसके बाद ऐसा बोलते हैं कि कॉटन की बाती का यूज़ नहीं करते हैं, तो फिर मैंने कलावे से बाती बनाई तुलसी मैया के दीपक के लिए। फिर उसके बाद थोड़ा श्रृंगार किया जाएगा तुलसी मैया का। कपड़े में ऐसा बोलते हैं कि तुलसी को कपड़े भी बनाने चाहिए, तो इसलिए मैंने गमले में पहले चुंदरी पहनाई। चुंदरी पहनाने के बाद फिर जल चढ़ाया और फिर कलावा बांधा। फिर उसके बाद जो बाती कलावे से बाती बनाई थी उसका दीपक जलाया। और अब मैं कर रही हूँ ये 16 श्रृंगार तुलसी मैया का। ये है मेरी सिंदूरदानी जिसमें नया सिंदूर रखा है। इसी सिंदूर को मैं अपनी तुलसी मैया को लगाऊंगी, फिर उसी उंगली से मैं अपनी मांग में भी भरूंगी। ऐसा बोला जाता है कि तुलसी मैया से सुहाग मांगा था, इसमें जो कथा है उसके अकॉर्डिंग। और सारी बिंदी चूड़ी जितना भी लिपस्टिक मेकअप जितना भी होता है पहले सबसे पहले मैंने तुलसी मैया के किया। तो यहाँ पे सारा सामान मैं जल्दी जल्दी से मेकअप कर रही हूँ तुलसी मैया का। और मेकअप करने के बाद फिर मैंने चूड़ी पहना दी। चूड़ी पहनाने के बाद ये महावर आलता रखा हुआ था मैंने कटोरी में, तो फिर मैया के मैंने आलता लगा दिया। और ये था मेरे पास ब्लाउज पीस जो न्यू रखा था, ये मैंने तुलसी मैया को ओढ़ा दिया था। ये है हमारी तुलसी मैया, एकदम दुल्हन की तरह तैयार हो गई हैं पूरे अपने 16 श्रृंगार के साथ। फिर तुलसी मैया को तैयार करने के बाद फिर हम अपने श्रृंगार करते हैं अपना पूरा। यहाँ पे मेरे यहाँ ना मेरी मम्मी चाची ताई वगैरह सब इकट्ठा होकर इस पूजा को करती हैं, तो वहाँ अच्छा लगता था बहुत।
गाने वगैरह साथ में गाते आते हैं, चक्कर वगैरह आने लगते हैं, लेकिन यहाँ मैं अकेली लगी पड़ी थी। जल्दी जल्दी से फिर अपना किया आलता वगैरह लगाया और उसी आलते से मैं अपने यहाँ मेहंदी लगा रही हूँ, क्योंकि मुझे जैसे मेहंदी लगाना बहुत ज़्यादा पसंद है। वो मेहंदी नहीं अच्छी लगती क्योंकि उसे सुखाना पड़ता है, फिर सुखाने के बाद 2 दिन सही रहती है, तीसरे दिन तो हाथ इतना बेकार हो जाता है कि पूछो मत। मुझे ये आलते से मेहंदी लगाना और जो गुड़ चीनी की बनाते हैं ना, वो मेहंदी बहुत ज़्यादा पसंद है। फिर याद आया इतनी देर से कि मैं यहाँ गर्मी में बैठी हुई थी, ना तो गेट खोला था ना पंखा चलाया था, और जैसे ही पंखा चलाया तो यहाँ पर देखो आंधी सी बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही थी।
पूजा की तैयारी करते करते 7 बज गए हैं, टाइम पता ही नहीं चला है और बच्चों के उठने का भी टाइम हो गया है। बस प्रे कर रही हूँ, बस 1-1.5 घंटे और सोते रहें तो मेरी जल्दी पूजा सही से हो जाएगी, नहीं तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपनी पूजा। सबसे पहले ये हल्दी घोल के या चंदन घोल के रख सकते हो। तो इसमें ना अपने दोनों हाथों की फिंगर डिप करके 108 बिंदी गमले पर जो तुलसी का पौधा होता है उस पर लगाना होता है। इस बार दोनों हाथों को डिप करके ऐड हो जाएंगी। फिर जब लास्ट टाइम जो करेंगे अपने अंगूठों से नहीं लगानी होती उंगली, मतलब दोनों हाथों की 8 उंगलियों से डिप करके लगाना होता है। तो ऐसे मैंने 108 बिंदी लगाई अपने गमले पर। फिर
तो गाइज कथा स्टार्ट करने से पहले इतनी तो तैयारी हो गई। फिर मैं अपने बाल वाल बांध के आई क्योंकि मुझे लग रही थी बहुत गर्मी और वैसे भी खुले बालों में पूजा नहीं करनी चाहिए ऐसा बोलते हैं।
तो दोस्तों ये थी हमारी कथा। से पहले इतनी सारी तैयारियां करनी पड़ी। ब्लॉग में मैं पहली बार ही शूट कर रही हूँ तो प्लीज़ कोई गलती हो गई हो तो माफ़ कर देना। अगर पूजा में भी कोई डिफरेंस नज़र आए तो प्लीज़ ज़रूर सजेस्ट करना मुझे। तो ऐसे मैंने सबसे पहले दीपक जलाया और धूप बत्ती सुलगा के रखी फाइनली। तो अब मैं बैठ जाती हूँ अपनी कथा पढ़ने के लिए। फिर मैंने यहाँ सोमवती अमावस्या की कथा पढ़ी। इस दिन ना लोग तुलसी की पूजा करते हैं और कुछ लोग पीपल की भी पूजा करते हैं। मैंने शुरू से तुलसी की पूजा की। थोड़ी सी शेयर करूँगी कथा। एक साहूकार की बेटी की और एक धोबिन की कथा होती है। जो धोबिन होती है वो साहूकार की बेटी की शादी में आकर उसके सुहाग की रक्षा करती है। तो उसके बदले में वो जब वापस जाती है तो एक खाली मटका लेके जाती है और जब वो जा रही होती है अपने घर पर तब उसके रास्ते में सोमवती अमावस्या पड़ती है। पीपल के पेड़ के नीचे रुक के 108 उस घड़े की परिक्रमा करती है और अपने मांग में से सिंदूर, अपना जो मेकअप किया होता है उसमें से थोड़ा थोड़ा लगा के मटके में लगा के वो गाड़ के आ जाती है अपने घर पर। घर पर देखती है तो उसका देखती है कि गुरु दक्षिणा लेने के लिए खड़े हुए हैं और उसका पति भी जीवित नहीं है। तो फिर वो गुरुजी होते हैं उनसे बोलती है कि जो आपके भाग्य में था वो वहाँ मैं पीपल के नीचे गाड़े आई हूँ, आप जाके ले लीजिए। वो वहाँ जाके देखता है कि सोने के सिक्के हो गए हैं घड़े की जगह। तो वो गुरुजी आते हैं वापस, फिर सोना धोबिन से बोलते हैं ये तो आपने औकात से ज़्यादा और ज़रूरत से भी ज़्यादा दे दिया है। तो सोना धोबिन बोलती है जो भाग्य में था आपको मिल गया है, आप ले जाइए। तो वो जो गुरुजी होते हैं वो खुश होके कुछ मांगने के लिए बोलते हैं, तो वो सारे सोने के सिक्के गुरुजी को दे देती है और अपना सुहाग वापस मांगती है। तो इस तरह वो अपना भी सुहाग बचा पाती है और साहूकार की बेटी का भी।
तो ये थी शॉर्ट में अमावस्या की कथा और इसी कथा को बोलते बोलते मेरी कंप्लीट होने वाली है परिक्रमा। कंप्लीट होने से पहले हमारी विधि जग गई हैं और वो रोना धोना शुरू करके चली गई हैं अब नीचे। अभी थोड़ी देर में आती होंगी।
और ऐसा बोलते हैं जो इस व्रत को करता है उसके घर में सुख संपत्ति की बढ़ोतरी होती रहती है, कोई कमी नहीं आती, सुख शांति बनी रहती है। और एक परिक्रमा तो मेरी कंप्लीट हो गई है। प्लेट वाले शॉर्ट्स जो होते हैं उनको कलेक्ट करके साइड में रख रही हूँ क्योंकि दोनों जग गई हैं। अब दोनों इन सामान को उठा उठा के भागेंगी। यहाँ देखो हमारी विधि रोना शुरू हो गई है चॉकलेट के लिए। मैंने सामान रख दिया उठा के उन्हें।
परिक्रमा तो कंप्लीट हो गई, एक परिक्रमा में विधि जग के तैयार हो गई और दूसरी लगाई तो नंदू आ गई है। देखो नंदू बोलो, इधर देखो, स्माइल करो, ये देखो कैसे स्माइल करती है मेरी नंदू, है ना। अब मैं अब दोबारा से पूजा कर लूँ, फिर मैं तुम्हें चॉकलेट दूंगी, ओके? पूजा भी नहीं होने दे रही चॉकलेट खाने के चक्कर में। अभी देती हूँ नंदू, 2 मिनट रुको,
तो यहाँ पे मैंने फिर अपने दीपक को सही किया, उसमें घी डाला और उसकी बाती को सही करके फिर मैं अपनी दूसरी परिक्रमा शुरू करने जा रही हूँ जो मेरी लास्ट टाइम की बच गई हैं।
फिर से स्टार्ट कर रही हूँ मैं।
तो ये दूसरी स्टार्ट कर रही हूँ मैं जैम से। सबसे पहले 5 या 7 जो भी निकालते हैं वो पंडित के लिए निकाल। और यहाँ देखो मैंने अपनी नंदू को शांति से बिठा तो दिया है, बस ये थोड़ी देर बैठेगी फिर ये अपनी चॉकलेट और जेम्स देख देख के बड़ी खुश हो रही है और अभी मांगना शुरू हो जाएगी। <laughs> मेरी पूजा करना बहुत मुश्किल कर दिया था इन दोनों ने।
गाना बंद हो गया नंदू।
दूसरी परिक्रमा पूरी की और ये दोनों बच्चियां मेरे कभी आगे कभी पीछे, कभी कोई सामान उठा के भाग रहा है, कोई जेम्स उठा के भाग रहा है, <laughs> कोई पूरा सामान लेके, कभी दीपक को, ये विधि को देखो मेरे साथ साथ परिक्रमा लगा रही थी। ये मेरे से मना कर रही थी, नहीं मान रही थी, फिर मैंने इसे बिठा दिया कि यहाँ बैठ जा, लेकिन ये कहाँ मानने वाली होती है। पूजा करना इतना मुश्किल कर दिया था ना, मुश्किल से बस कर ली। <laughs> यहाँ देखो सामान लेके भागेगी, फिर मेरे साथ पूजा करेगी। ये देखो परिक्रमा इसने भी लगाई मेरे साथ, <laughs> वो उल्टा घूम रही थी।
इस तरह मैंने जल्दी जल्दी परिक्रमा लगाना शुरू किया तो फिर परिक्रमा लगाते लगाते ना सिर भारी सा होने लगा बहुत। जब अगर 2-3 लोग लगाते हैं तो मम्मी वगैरह होती हैं वो वहाँ गाने वाने बातें आते हैं तो ध्यान बट जाता है, इसलिए वहाँ आसानी से लग जाती थी। यहाँ पे अकेले पड़ जाते हैं और फिर ये बच्चे इधर से उधर भगा रहे थे तो <laughs> लेट हो रही थी मैं। जहाँ मैं 2 परिक्रमा ख़त्म करती वहाँ मेरी एक ही हो पा रही थी।
परिक्रमा लगाते लगाते ना सिर भारी सा होने लगा, एकदम ऐसा लगा कितना वजन रखा है सिर में, चक्कर नहीं आते, पता नहीं क्यों अजीब सा होने लग जाता है। तो फिर मैंने अपने फ़ोन को कनेक्ट किया ब्लूटूथ से, मैंने सॉन्ग चला लिए, तुलसी जी के भजन चलाए तो ध्यान बट गया थोड़ा। नहीं नंदू छोटी है लेकिन उससे थोड़ा सा मना कर दो ना तो वो बैठ जाती है, समझ जाती है, लेकिन ये विधि नहीं मानती, पता नहीं क्यों इतनी शैतानियाँ करती है, शांति से बैठ नहीं सकती। देखो दो दो अपने अपने पैकेट उठा उठा के खड़ी हो गई हैं, कोई एक जेम्स खाएगी तो एक शॉर्ट्स उठा लिए और एक से अभी काम नहीं चल रहा है इनका, बार बार उठ उठ के।
ये कौन सा लाला है?
देख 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 देख, इसे खिला लो।
अब यहाँ पे नंदू विधि नीचे नहीं गई हैं खेलने के लिए, तो उनके फ्रेंड्स लोग देखने आ रहे हैं कि नंदू विधि है कहाँ। तो पापा जी अभी लेके आए हैं ऊपर, लेकिन वो इधर नहीं आए, लौट गए नीचे, से नीचे ही चले।
तो फाइनली मेरी दूसरी परिक्रमा भी पूरी हो गई है।
ये देखो पूजा करने के लिए तैयार हैं। ये देखो वे तीसरी परिक्रमा स्टार्ट होने वाली है। मैं तीसरी परिक्रमा लगा
तीसरी परिक्रमा शुरू करने से पहले मैंने यहाँ धूप बत्ती लगाई, दीपक की बाती सही की और घी बढ़ा के। और आगे की जैसे भी मैंने परिक्रमा लगाई थी उसमें से पहले सामान 5-5 करके रखते हैं वो अलग अलग। ऐसे ही सिंदूर के पैकेट 5 पैकेट निकाल के रखी हैं। तो उसके बाद
मैं लगाने जा रही हूँ अपनी तीसरी परिक्रमा। सिंदूर इसमें से नहीं लेना, ये नहीं लेना।
तो मैंने ऐसे की अपनी तीसरी परिक्रमा शुरू। और यहाँ पे सामान की रखवाली करना बड़ा मुश्किल हो रहा था। देखो मैं परिक्रमा लगा लगा के सामान रखती जा रही हूँ और ये पैकेट है खोल खोल के फाड़ फाड़ के फेंकती जा रही थी। फिर नंदू बैठी थी तो वो देख के नंदू पे भी रंग आने लगा, वो भी चॉकलेट चाहिए उसे। <laughs> मेरे हाथ में से ही छुड़ा ले रही है वो, तो सिंदूर के पैकेट ही रख ले लिए। तो उसको लगा कि मेरे हाथ में चॉकलेट का पैकेट है, जेम्स हैं, तो वो मेरे हाथ में से लेती है और फिर से देखती है कि सिंदूर है तो उसने फिर वापस रख दिया। फाइनली आधी से ज़्यादा परिक्रमा हो गई हैं, बस थोड़ी सी बची हैं। और देखो यहाँ पे मुझे सामान की रखवाली करना मुश्किल हो रहा है, मुझे बार बार हटाने के लिए आना पड़ रहा था। ये जेम्स की पैकेटें खोल खोल के डाल रही थी, यहाँ से कुछ उठा लेते हैं, कभी कुछ उठा लेते हैं। नहीं पूजा हो जाने दो उसके बाद चले, नहीं जा रही है तो इसे खाने के लिए देखो बार बार आ रही थी टेबल पे, इसको रोकना बहुत मुश्किल हो रहा था। <laughs> गुस्सा भी आती है और फिर बाद में देखती हूँ ये वीडियो तो मुझे बहुत हंसी भी आती है कि कुछ भी काम करना इतना मुश्किल है कि बस पूछो मत। तो फिर ये मेरी तीसरी परिक्रमा थोड़ा मुश्किल हो रही थी क्योंकि बहुत ज़्यादा सिर भारी भारी हो रहा था, चक्कर से आने लगे थे। तो फिर मैं रुक रुक के थोड़ा बैठ, थोड़ा आराम करके इधर उधर ध्यान भटका के चक्कर से आने लगे तो फिर मैं थोड़ी देर बैठ गई। उसके बाद मैंने ये परिक्रमा लगी। No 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 Nandu, sleeper उधर उतार के आओ बेटा, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। इसलिए कहते हैं कि जब भी अमावस्या आए तो ध्यान रखना चाहिए, परिक्रमा को पेंडिंग में नहीं करना चाहिए, बहुत मुश्किल हो जाता है लगाना। और बच्चों के साथ में तो पूछो ही मत क्या हाल है। फिर यहाँ पे मुझे अपनी परिक्रमा बीच में रोक के, नंदू का ध्यान गया मेरे पैरों पे कि आलता लगा हुआ है, तो फिर मुझे अपनी परिक्रमा बीच में रोक के नंदू के आलता रखना पड़ा है।
परिक्रमा रोकने के बाद देखो इनके मावा लगाना।
लग गया नंदू, ठीक है अब तो, अब जाओ प्लीज़ खेल आओ नीचे। और वो गई तो फिर ये तो जा ही नहीं रही है, स्कूल भी नहीं गई है ये लड़की। फिर इनके भी आलता लगाया। कुछ भी करो पहले इनके करना पड़ता है, उसके बाद हम अपने करते हैं। फिर से मैंने जो मेरी परिक्रमा बची हुई हैं जल्दी जल्दी कंप्लीट की। कंप्लीट करने के बाद फिर यहाँ मैंने दीपक में घी बढ़ाया और फिर बाती को भी सही करके आरती की तुलसी मैया की, अमावस्या की।
मेरी परिक्रमा हो गई पूरी। और देखो परिक्रमा पूरी हो गई।
और यहाँ दोनों में कुछ झगड़ा हो जाता है किसी सामान को लेके, तो ये नंदू हमारी आके गोदी में बैठ जाती हैं, फिर जानी ऐसे तैसे उनको मना के फिर अलग हटाया। फिर मैंने आरती की और जब तक मैंने आरती की है तो देखो हमारी विधि ने पूरा आलता चेयर पर लगा दिया। इनकी हरकतें तो आप देख ही रहे होंगे, कुछ पूछो ही मत। ये बाद में देखा मैंने, देखो मेरी पूजा हुई और इधर पूरे घर में आलता पूरा कलावा उठा के पूरे घर में अभी कलावा था सारा बर्बाद कर दिया इसने। चढ़ाना भी इतना भारी कर देती हैं कभी कभी कि पूछो मत। और फिर ये नंदू मुझे बताने आती है तो उसे वो मारती है। <laughs> इतना नंदू मेरी समझदार। तो गाइस जल्दी से परिक्रमा लगा के मैंने तुलसी जी को जल चढ़ाया। फिर मैं भोलेनाथ की शिवलिंग है तो इस पर मैंने जल चढ़ाया। उसके ऐसे की मैंने आज की भगवान का नाम लेके परिक्रमा पूरी। और जब तक मैंने परिक्रमा पूजा वगैरह की है तो यहाँ मेरे कपड़े सूख गए थे वॉशिंग मशीन में। मैंने यहाँ पे ये कपड़े फैला दिए।
कपड़े काट के रख गई।
ये सिंदूरदानी है जो मैंने तुलसी मैया के लगाई थी, फिर इसी में से मैं यूज़ करूँगी। और आलता वगैरह जो भी सामान तुलसी मैया के लगाया था वो सामान मैंने यूज़ किया। दान कर दिया जाता है, 16 श्रृंगार पंडित को दिया जाता है। वो प्लेट मैंने अलग से रखी थी, वही सामान मैं अलग कर रही हूँ। यहाँ सबसे पहले ये पंडित के लिए ये वाली थाली लगाई हुई थी मैंने, जिसमें ये सारा सामान मेकअप का भी, सिंदूर जितना भी सामान होता है वो रखा था। वो सामान अलग करने के बाद फिर मैं यहाँ पहले घर साफ़ कर दूँ। पूरे घर में आलता वगैरह पूरे में ख़राब कर गई है विधि, तो जल्दी जल्दी फिर मैंने ये समेटा। और हमारे बराबर में काम चल रहा है तो उसकी आवाज़ ज़्यादा आ रही होगी, खटपट खटपट। ये जो ब्लैक पॉलीथीन में रख रही हूँ वो अलग से परिक्रमा में से निकालने के बाद जो सामान रखा जाता है वो धोबिन को दान कर दिया जाता है। तो ये था सारा सामान मैंने अलग अलग कर दिया है, को देने वाला, धोबिन को देने वाला और बांटने वाला जो।
वो सब बांटने, ये सब बांटने के लिए रख दिया है बच्चों को। और ये मंदिर में जाएगा थाली और ये पंडितानी की परिक्रमा वगैरह लग गई है, पूजा भी हो गई। अब नंदू के नहला के आई हूँ, उसके बाद खाना बना के खाना खाए।
तो ये थाली है जो मुझे आंटी को देनी है, पंडित आंटी को। वो मेरे सामने ही रहती हैं। पहले गई थी तो आंटी थी नहीं, फिर लॉक लग रहा था उनके घर में, कहीं गई थी तो मम्मी ने बुला लिया है। आंटी को बुलाया तो फिर मैंने आंटी के भी आलता लगाया। और जब तक मैंने आलता लगाया आंटी के, उन्होंने पीछे बैठ के पूरी बोतल आलते की ख़राब कर दी और अपने पैरों पर सब पर लगा लिया।
मैं दूसरी बोतल लेके आई तो फिर मम्मी के भी लगाया। मम्मी के लगाने के बाद वहाँ पे जो ये थाली रखी थी पूजा वाली, सबसे पहले मैंने उनको ये पकड़ा, चूड़ी वगैरह जो भी है सब बर्बाद होने वाला है क्योंकि विधि आने वाली थी। फिर उसके बाद फ़ोटो खींचा, फ़ोटो खींचने की जगह पे यहाँ पे ये वीडियो बना दी मम्मी ने। फिर मैंने एक सेल्फी ली आंटी के साथ। उसके बाद खाना बनाया, बर्तन साफ़ किए। बर्तन साफ़ करने के बाद मैंने नंदू विधि को खाना खिलाया। उसके बाद बनाई थी मैंने अपने लिए चाय।
चाय थोड़ी सी।
तो मैंने पी लिया चाय, और चाय पी के बड़ा रिलैक्स महसूस हो रहा है। कहीं कहीं ना व्रत पूरे दिन किया जाता है, शाम को व्रत खोला जाता है, लेकिन मेरे यहाँ मेरी मम्मी वगैरह जो भी हैं वो पूजा करती हैं उस टाइम तक व्रत रहते हैं, उसके बाद खाना खा लेते हैं। तो मैं भी ऐसे ही करती हूँ, पूजा करती हूँ जब तक व्रत रह, जब भूख लगी तब, अभी मन नहीं कर रहा है, गर्मी लग गई है। 2 बज गए हैं और मैंने नंदू विधि को सुला दिया है, प्रिया को बुलाया है सामान बांटने के लिए, वो दे आएंगी। तो गाइज़ अब बज गए हैं शाम के 4:30 और बच्चों को लगी है भूख, तो चीला मांग रही है, रो रही है नंदू, चीला चाहिए।
बेसन का चीला नंदू विधि के लिए।
एंड बेसन, और इधर है ये प्याज, टमाटर और हरी मिर्ची। मेरी गैस उस पर कौन सेकेगा, तवे पर भी तो सेकना है।
मुझे शैतान आते हुए मैं तो आती हूँ, आती हूँ मम्मी, वहाँ पे रहता ना।
नंदू गिर जाओगी, बहुत तेज लगेगी,
मम्मी आता नहीं, मैं
ऐसे नहीं करो यार।
मैं बड़ी चीज खाना देखिए मम्मी मुझे बड़ी तो सिखाना।
हेलो दोस्तों, बैठ जाओ दोनों,
अरे पे टाटा मम्मी हटा ना, मम्मी फैल दिया।
तुम हट नहीं रही हो ना, मुझे गैस तक जाने नहीं दे रही हो। ये देखो दोनों चीला बन रही है मेरे लिए, दोनों के लिए। ये देखो कुर्सी पे देके खड़े हो रही हैं।
एक पे खड़ी हो रही हूँ पट्टी की।
ये जय श्री राम बोलो। पट गया, पट गया, मजे आ गए, मजे आ गए।
वो खाने के लिए लाई नहीं डाली मेरा अपन। मामा खाना भोग रहा है।
हाँ शिवी की कहा देख ले कितनी जोर से चिल्लाती है।
अरे मम्मी,
अरे इसको चला ले तू।
अरे वो ऊपर खड़ी हो रहा है, जला दिया ऐसे करो फिर से ही हो जाएगा। मम्मा के है बाकी है। मम्मी तो मेरे मम्मी बहुत प्यार करती है।
तो तीन तिगड़ी, तीन तिगड़ी, तीन तिगड़ी। अच्छा तुम्हारी मम्मा बहुत प्यार करती है, तब तक तुम तो ये जलवा दोगे, जब तक बातों बातों में जल जाएगा चीला सारा।
हाँ सारा
अरे विधि का चीला, हमारा चीला तैयार है।
ये देखो मुंह में तो पानी आ गया।
मुंह में तो पानी आ गया।
मेरे
ये हो रही है चीला पार्टी। तुम बताओ।
अच्छा अच्छा।
तो फ्रेंड्स इस बच्चा पार्टी के साथ ब्लॉग को करते हैं एंड।
खाओ तो।
लग रही है बहुत गर्मी, चेंज करनी है। शाम के बज गए हैं 5। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना एंड एक प्यारा सा कमेंट जरूर करना, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते।